नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल PRINCE EDUCATION POINT पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके इंडियन एयरफोर्स जो कि अग्निवीर के आप सभी के एग्जाम जो आज से स्टार्ट हो चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आप सभी के लिए क्या क्या इंपॉर्टेंट एग्जाम के इंस्ट्रक्शंस जरूरी होंगे। साथ ही बताने वाला हूँ कि वहाँ पे आपको क्या क्या एग्जाम सेंटर पर लेके जाना है, क्या कपड़े कैसे पहन के जाने हैं, सब कुछ मैं आप सभी को डिटेल में बताने वाला हूँ। क्या नहीं लेके जाना है आपको ये भी बताऊँगा। अगर आपका एग्जाम है एयरफोर्स अग्निवीर या एक्स वाई ग्रुप का, आप एक्स वाई ग्रुप बोल लीजिए या अग्निवीर बोल लीजिए, बात एक ही है, ठीक है। इनमें अगर आपने फॉर्म फिलअप किया और आपका एग्जाम है आने वाले टाइम पे, तो आपको ये वीडियो कंप्लीट वॉच करना चाहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, अगर आप एयरफोर्स एग्जाम के रिगार्डिंग पल पल की अपडेट पाना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस करें, ताकि मैं जब भी कोई आगे वीडियो लेके आऊँ आपको तुरंत अपडेट मिले। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। सबसे पहले दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, देखिए आपको अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है। अगर आपने अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं किया है तो आप लोग कर लीजिएगा अपने आईडी पासवर्ड डाल के। अगर आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में प्रॉब्लम आ रही है किसी भी तरह की, लोग आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, ठीक है। उस पर जाके आप मुझे मैसेज कर सकते हैं या फिर सर्च कर लीजिएगा इंस्टाग्राम पर प्रिंस गौतम 347, वहाँ पर मैसेज कर दीजिएगा, ठीक है। आगे मैं बात करता हूँ, देखिए आपको अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड जैसे ही कर लेते हो, लेकिन एडमिट कार्ड की बात आ रहा हूँ, आपको एडमिट कार्ड का आपको एग्जाम डेट से थ्री डेज़ पहले आता है, ठीक है। किसी का मान लो ये इक्कीस का चौबीस तारीख को होगा एग्जाम, तो जैसे कि आज एग्जाम है तो उनका इक्कीस तारीख को आ गया होगा पहले ही, ठीक है ना। तो इसी हिसाब से आपका आएगा एडमिट कार्ड के लिए। आप ध्यान रखें इस चीज़ का, क्योंकि आप सोचें कि किसी का उनतीस तारीख को एग्जाम है अभी आ जाएगा, अभी नहीं आएगा, उनका छब्बीस तारीख को आएगा, ठीक है ना। आप लोग समझ चुके होंगे मेरे हिसाब से। आगे मैं बात करना चाहूँगा, जैसे आपने देखिए एप्लीकेशन फॉर्म में अपना जो फोटो लगाया था एडमिट कार्ड पर जो आपको फोटो दिखाई दे रहा है, जैसा भी आपने फॉर्म फिलअप किया है उस वो फोटो आपको यहाँ पे लेके जाने होंगे। दो फोटो आप लोग लेके जाइएगा, एक फ़ोटो आपको यहाँ पे लगेगा, ठीक है, एक वेरिफिकेशन में लगेगा, ठीक है। दो फोटो आप लोग वहाँ पे ले जा सकते हैं, ये आपको दिखाई दे रहा होगा मेरे हिसाब से। आगे एग्जाम में आपको मैं बोलना चाहूँगा एग्जामिनेशन के डिटेल्स के लिए, तो एग्जामिनेशन का जो टाइमिंग आपका दे रखा है, डेट आप लोग देख लीजिएगा, आज की डेट है इस कैंडिडेट की, टाइमिंग भी आपका दे रखा है। देखिए रिपोर्ट करने का जो टाइमिंग दे रखा है उससे आप थोड़ा देर पहले पहुंचिएगा, जिससे कि आप लोग आराम से अपने एग्जाम को दे पाओ, ठीक है ना। सेंटर का विशेषकर ध्यान रखना है, कहीं ऐसा ना हो कि उसी नाम से आपके आसपास में इधर उधर हो जाए आप लोग, ठीक है। आसपास कोई सेंटर हो आप और इधर उधर पहुंच जाओ, ठीक है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना। बाकी लोकेशन भी आपके एडमिट कार्ड पे दे रखी होती है। यहाँ पे देखिए आपको प्लेस डालना होता है, देखिए कहाँ से आप लोग आए हैं ये आपको प्लेस डालना है और डेट डालना किस डेट को आपका एग्जाम है, ठीक है। सिग्नेचर करने होते हैं आपको इन्वेलेटर के सामने ही करने होते हैं, अगर आप पहले करके ले जाते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन इन्वेलेटर के सामने करते हैं तो भी अच्छा रहेगा, ठीक है। यहाँ पे आपको सिग्नेचर करने जैसे आप लोग करते हैं, लेकिन इसमें आपको कोई भी चीज़ यूज नहीं करनी है, पहले बता देता हूँ, केवल ये ऑफिस यूज के लिए दे रखा है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, इसमें आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। आगे हम बात करते हैं और क्या क्या चीज़ें हैं। देखिए आपको पता होगी बहुत अच्छी तरह से, अगर आप एक एक नंबर यानी कि मार्क्स करते हो, करेक्ट आंसर मिलता है तो आपको एक नंबर मिलेगा, कोई आंसर नहीं करोगे तो कोई नंबर नहीं मिलेगा आपको। और इसमें आपको जीरो पॉइंट टू फाइव की नेगेटिव मार्किंग रखी गई है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा। हालांकि आपको पता होगा, नहीं पता तो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है भाई। आगे मैं बताना चाहूँगा आपको डॉक्यूमेंट्स के बारे में कि आपको डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या लेके जाने होंगे, ठीक है। आप लोग देख लीजिएगा। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ एडमिट कार्ड के बारे में, ठीक है। काफ़ी कैंडिडेट पूछते हैं एडमिट कार्ड के लिए, तो एडमिट कार्ड में बता देता हूँ। पहले नंबर पे आपको अपना एडमिट कार्ड तो लेके ही जाना है, ठीक है। एडमिट कार्ड आप लोग कलर एडमिट कार्ड निकलवा के ले जाइएगा, कैसा कलर, ठीक है भाई। एडमिट कार्ड आपको कलर निकलवा के ले जाना है, पहले बता दे रहा हूँ आपको, ठीक है। उसके बाद बात करूँ तो देखिए कोई भी आपको ओरिजिनल आईडी लेके जानी है, जैसे कि जो भी आपने आईडी लगाई हो, जो जैसे कि आपने आधार कार्ड लगाया है तो आधार कार्ड ले जाइएगा, पैन कार्ड लगाया है तो पैन कार्ड ले जाइएगा, ड्राइविंग लाइसेंस लगाया है ड्राइविंग लाइसेंस लीजिएगा, जो भी लगाया हो वो आप लोग अपना ले जा सकते हो, ठीक है। उसके बाद क्या हो गया, फेस मास्क, ठीक है। फेस मास्क आपको पहन के जाना है। देन आपको और क्या आईडी चाहिए और क्या मैं आपको बता देता हूँ, दो पासपोर्ट साइज़ के फोटोग्राफ चाहिए, चार चीज़ें आपको कंपलसरी हैं जो कि आप लोगों को मैं पहले बता देता हूँ, ठीक है ना। और साथ ही देखिए पेन ले जा सकते हैं, कैसी, बॉल पेन, ब्लू या ब्लैक, ठीक है। बॉल पेन होनी चाहिए, कैसी बॉल पेन होनी चाहिए, ब्लू या ब्लैक, ठीक है। कोई भी पेन ले जा सकते हैं, बॉल या, ठीक है ना, आप लोग समझ चुके होंगे मेरे हिसाब से। आगे यहाँ पे बात करना चाहूँगा ड्रेस कोड के बारे में, आपको ड्रेस में क्या क्या पहन के जाना मैं आपको पहले बता देता हूँ, ठीक है। स्क्रीन पे यहाँ पे मैं आपको लगा भी दूंगा। देखिए या तो आप लोग टी शर्ट पहन के जाइएगा, ठीक है, जो कि हाफ बाजू की टी शर्ट होती है वो टी शर्ट पहन के जाइएगा, फुल बाजू की नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। अब उसके बाद मैं आपको बताना चाहूँगा, या फिर आप लोग शर्ट पहन के जा रहे हैं तो अंदर अपना बनियान पहन के जाइएगा, ठीक है, इनर पहन के जाइएगा जो कि सिंपल वाली, ठीक है, जो आ, मैं आपको इसको भी लाइन पर लगा दूंगा यहाँ पे स्क्रीन पे, वो वाली आपको सादा वाली पहन के जा सकते हैं अंदर, ठीक है। और नीचे की बात करूँ तो आप यानी कि स्लीपर वहाँ पर आपको यानी कि अगर आप जूते पहन के जाते हैं, शू पहन के जाते हैं तो वहाँ पर आपको निकलवा लिए जाएंगे, या तो आप चप्पल में जाइएगा, चप्पल साथ में रख के जाइएगा, अगर आप दूर से कहीं से जा रहे हैं तो चप्पल रखे ले जाइएगा, एग्जाम सेंटर पे जाना चाहते हैं तो, ठीक है। या फिर आप लोग अपने जूते को बाहर रखें जब भी जाए, एंट्री मिल पाएगी आपको, ठीक है। बेल्ट वहाँ पे अलाउ नहीं होगी, पहले मैं आप सभी को बता रहा हूँ ये, या कॉइन्स वगैरह ऐसी कोई भी चीज़ वहाँ पे अलाउड नहीं है, जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस हो ईटीसी कुछ भी वहाँ पे अलाउड नहीं है, पहले मैं आपको बता रहा हूँ। कोई सिक्के वगैरह, एटीएम कार्ड वगैरह कुछ भी अलाउ नहीं होगा। केवल एग्जाम हॉल में जो मैंने आपको चीज़ें बताई थी अभी वही चीज़ें आपको लेके जानी है और कुछ वहाँ पे एंट्री नहीं होगी। बाकी जो भी कैंडिडेट सोच रहे हैं कि मैं मतलब बाहर से आता हूँ सामान के लिए, सामान कहाँ पे रखूँगा, तो देखिए आप लोगों को देखिए वहाँ पे एग्जाम सेंटर होता है ना, वहाँ पे एक क्लॉक रूम होता है। क्या होता है, एक क्लॉक रूम होता है, वो आपके दस या बीस रुपये लेता है, कितने, दस या बीस रुपये लेता है रखने के, सामान रखने के आपके, तो उसमें आप लोग जमा कर सकते हैं और जैसे ही आपका एग्जाम हो सकता है वहाँ से आपको आउट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो देख लीजिएगा दोस्तों, ऐसे ही आप लोग अपना सामान वहाँ पे रख सकते हैं जो दूर से आते हैं कैंडिडेट, ठीक है, उनके लिए मैंने बता दिया। बाकी दोस्तों आप लोगों को जैसे एंट्री होती है तो मैं आपको प्रोसीजर भी बता देता हूँ कैसे कैसे आपकी एंट्री होगी। सबसे पहले एयरफोर्स के जो आपके सर होंगे वहाँ पे, वो आपको चेकआउट करेंगे, एंट्री वगैरह डिटेल मैच करेंगे, आपके आधार कार्ड का, आपका फोटो, आपका फेस मैच कर रहा है या नहीं, और एडमिट कार्ड की डिटेल्स को अपना चेक करते हैं वो, ठीक है। उसके बाद वो वेरीफाई करेंगे, वेरीफाई करने के बाद आपका टेम्परेचर चेक किया जाएगा। जैसे ही आपका टेम्परेचर चेक हो जाता है देन आपको वो लिख देते हैं कि इस रूम में और इस सीट पे आपका एग्जाम है, ठीक है। सीट नंबर और रूम नंबर लिख देते हैं, तो उसी में जाके आपको जाना होता है वहीं पे। तो जैसे वो लिख देते हैं उसके बाद आपका वेरिफिकेशन होता है। वेरिफिकेशन में आपको देखिएगा आपका फोटो लिया जाता है, जो कि आपका वेरिफिकेशन के लिए। फोटो के बाद आपका थंब इंप्रेशन होता है। थंब इंप्रेशन होने के बाद आपको क्या होता है, देखिए वेरिफिकेशन होगा, यानी कि एक वेरीफाई किया जाता है फिंगरप्रिंट को, और हो सकता है आपके आइज़ भी चेक की जा रही हो, यानी कि आँखों को भी चेक किया जा रहा हो, ठीक है, ये भी आपका हो सकता है वहाँ पे। तो ये चीज़ें आपकी वहाँ पे चेकआउट होंगी, देन आपको अपने सीट पे बैठना होगा, ठीक है। ये था आपका प्रोसेस जो कि मैंने आपको बताया। बाकी दोस्तों मैं आपको पहले बता देता हूँ, देखिए आपको अलाउ क्या इसमें है, टी शर्ट पहन के जाइएगा, ठीक है भाई, और कुर्ता वगैरह ऐसी कोई चीज़ अलाउ नहीं है, पहले मैं आपको बता दे रहा हूँ। कुर्ता या पैकेट पॉकेट वाली कोई चीज़ वहाँ पे अलाउ नहीं है। टी शर्ट आप लोग पहन के जा सकते हैं, या फिर हाफ यानी कि अंदर वाली जो बनियान होती है वो पहन के जाइएगा, ठीक है। नीचे आप लोग अपना कुछ भी पहन सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अपने हिसाब से वह पहनने का तरीका आप लोग देख लीजिएगा, यहाँ पे ये चीज़ अलाउड है, वही आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस यहाँ पे कोई भी अलाउड नहीं है, पहले मैं आपको बता देता हूँ, कोई भी लीड ईयरफोन या ईटीसी कोई भी खाने की चीज़ या फिर कैप वगैरह कुछ भी वहाँ पे अलाउड नहीं है, पहले मैं आपको बता दे रहा हूँ। आप सोचें कि ऐसा कुछ वहाँ पे ले जाएंगे तो बिल्कुल भी कुछ नहीं जा सकता। अगर आप पैसे की बात करूँ, आप रुपये लेना चाहते हैं, मतलब दूर से जाते हैं, तो आपको क्या करना होगा, नोट यानी कि दस रुपये का, बीस रुपये के और आपका उससे ज़्यादा के नोट होने चाहिए, मतलब वो भी कागज़ वाले, ठीक है। ये मत सोचिएगा कि दस रुपये का सिक्का चल जाएगा, कॉइन्स नहीं अलाउड हैं, पहले मैं आपको बता रहा हूँ, सिक्का वहाँ पे अलाउड नहीं है, चाहे दस का हो या फिर पाँच का हो या फिर दो तीन, कुछ भी अलाउड नहीं है, मैं आपको पहले बता देता हूँ। बाकी आपके पास नोट हैं दस का, बीस का, पचास का, सौ का, दो सौ का, पाँच सौ का, सब अलाउड है, ठीक है, वो अलाउड होगा, मैं आपको पहले बता रहा हूँ रुपयों को लेके, ठीक है। पर्स वगैरह आप लोग अपने वहाँ पर जमा करके जाएंगे, मोबाइल वगैरह वहाँ पर जमा करेंगे जो दस बीस रुपये जमा करने के लेता है आपसे, ठीक है ना। कोविड नाइन्टीन के बारे में इंस्ट्रक्शंस आपको ध्यान रखना होगा। पहले आपको देखिए वैक्सीन सर्टिफिकेट का ऐसा कोई कंपलसरी वहाँ पे नहीं है, बोला गया है कि आपको वैक्सीन लगवा लेनी चाहिए, लेकिन अगर आपके पास अभी टाइम नहीं है, अगर आपने नहीं लगवाई है तो कोई ज़रूरत नहीं है कि अब आप इस टाइम पे लगवाओ, ठीक है। वैक्सीन का कोई कंपलसरी नहीं है, मैं आपको पहले बता दे रहा हूँ। वैक्सीन के बारे में आप लोग मत सोचिएगा कि मैंने वैक्सीन नहीं लगवाई है तो कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है, वैक्सीन नहीं लगवाई तो कोई इसमें ज़रूरत भी नहीं है, ठीक है। आप लोग समझ चुके होंगे। आगे मैं बात करना चाहूँगा, देखिएगा चाहते हैं तो देखिए अपनी सेफ्टी के लिए मास्क तो पहन के जाना आपको, ठीक है। मास्क के साथ में आप लोग अपना फिफ्टी एम एल का सैनिटाइजर ले जा सकते हैं, अपनी सेफ्टी के लिए ले जाना चाहें तो, या फिर अपना फिफ्टी यहाँ पे दे रखा है एक ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, वो भी आपको ध्यान रखना होगा। ट्रांसपेरेंट का मतलब होता है इस टाइप की मान लो कोई बोतल है, ठीक है, इधर से देखेंगे तो भी क्लियर देखिए, इधर से देखेंगे तो भी क्लियर, ठीक है। इस टाइप की आपकी बोतल होनी चाहिए फिफ्टी एम एल की, और पानी की बोतल लेना चाहें तो वो भी आप ले जा सकते हैं, लेकिन वो भी ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए, ठीक है भाई। ये आपका जो मैंने आपको बता दिया। देखिए आगे मैं बताना चाहूँगा ड्यूरिंग एग्जामिनेशन आपको देखिएगा मास्क पहन के रखना है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। जो भी आपको एक्टिविटी सैनिटाइज करते रहना है, मान लो आप यानी कि एग्जाम होने से जैसे आप स्टार्ट होता है उससे पहले आपको हाथों को सैनिटाइज कर लेना है, ठीक है। ये सब चीज़ें यहाँ पे बताई गई हैं। एग्जाम होने से बाद भी आपको यानी कि ख़त्म होने के बाद भी आपको ये सब करना होगा, ठीक है। बाकी बात नीचे आके बात करते हैं, नीचे आपका ये आपका कोविड नाइन्टीन सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म भी आपको यानी कि प्रिंट करवा के लेके जाना है, मैं आपको पहले बता देता हूँ। आगे मैं बात करना चाहूँगा, यहाँ पे सिम्टम्स के बारे में बोल रखा है, तो सिम्टम्स में यहाँ पे नो वाले पे सब पे टिक करना है, नो वाले पे एस पे कोई भी टिक नहीं करेगा, ठीक है। नो वाले पे आपको टिक करना होगा सभी पे। नीचे आपको देखिए यहाँ पे भी नो पे टिक करना है। उसके बाद कैंडिडेट अपना प्लेस डालेगा, मान लो मैं दिल्ली से हूँ तो दिल्ली डालूंगा, ठीक है। जो भी आप जहाँ से भी बिलोंग करते हैं तो आप अपना वहीं पर डालिएगा, ठीक है। उसके बाद बात करूँ यहाँ पे अपना सिग्नेचर करेगा, जैसे आप लोग सिग्नेचर करते हो वैसे सिग्नेचर करेंगे और यहाँ पे अपना डेट डालेंगे जिस भी डेट को आपका एग्जाम है, ठीक है। इसी हिसाब से आप लोगों को ये ये चीज़ें लेके जानी है जो कि मैंने आप सभी को बताई हैं। फिर से आपको एक बार फिर से बता देता हूँ, कलर आपको एडमिट कार्ड निकलवाना है पहला पेज, देन आपको कोविड नाइन्टीन सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म दो हो गया।
थर्ड बात करें तो आपका देखिए दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ होनी चाहिए, वही फोटो होनी चाहिए जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म में फिलअप किए थे, वही फोटो जो आपके एडमिट कार्ड पे है, ठीक है, वही, ठीक है ना। आगे मैं बात करना चाहूँगा, आईडी होगी एक, आपको ओरिजिनल आईडी लेके जानी है, जो भी आईडी आपने लगाई हो, ओरिजिनल मार्कशीट लगाई हो तो मार्कशीट लेके जाइएगा, आधार कार्ड लगाया तो आधार कार्ड, पैन कार्ड लगाया तो पैन कार्ड, जो भी आईडी आपने लगाई है आपको पता होगी, वो चीज़ें आपको लेके जानी है, ठीक है। उसके बाद मैं आपको बात करना चाहूँगा, ये क्लियर हो गया। आप पेन ले जाना है, आपको ब्लू ब्लू या ब्लैक पेन लेके जाना है, आपको बॉल पेन होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद देखिए मास्क पहन के जाना और आपके फिफ्टी एमएल का सैनिटाइजर ले जा सकते हैं तो ले जाइएगा, वरना कंपलसरी नहीं है। ये चीज़ें आपको लेके जानी है। टी शर्ट आपको वहाँ वहाँ पे पहन के जानी है, केवल अंदर वाली बनियान पहन के जा सकते हैं अगर आप शर्ट पहन के जा रहे हैं तो। बेल्ट अलाउ नहीं होगी, कोई भी ब्लूटूथ वगैरह, कोई भी कॉइन्स या एटीएम, ऐसी कोई भी चीज़ वहाँ पे अलाउड नहीं है। अब मेरे हिसाब से तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए, किसी भी प्रकार का डाउट है। देखिए जूते भी वहाँ पे अलाउ नहीं है, पहले मैं आपको बता देता हूँ, वो भी वहाँ पे आपको निकलवा दिए जाएंगे, ठीक है, एग्जाम हॉल के बाहर ही, ठीक है। अगर मान लो आप कोई भी कैंडिडेट इस टाइप से जाता है तो देखिए वहाँ पे आपका एंट्री नहीं होगी, मैं आपको पहले बता रहा हूँ, ठीक है ना। बाकी मैंने दोस्तों आपको कंप्लीट डिटेल में बता दिया है, वीडियो थोड़ा सा लॉन्ग हो गया, लेकिन हाँ एक बात और बताना चाहूँगा, अगर आप online exam kaise देना होता है, हमारे चैनल पे आपको वो भी वीडियो मिल जाएगी, उस वीडियो को आप देख लीजिएगा। अगर आप पहली बार एग्जाम देने जा रहे हैं, किसी ऑनलाइन एग्जाम आपने पहले कभी नहीं दिया है एयरफोर्स का, तो उस वीडियो को आप लोग एक बार जरूर देखिएगा। वीडियो का link description box and I button comment box में आपको मिल जाएगा, तो जाके एक बार उस वीडियो को देख लीजिएगा, वो वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहने वाला है अगर आप पहली बार एग्जाम देने जा रहे हैं तो। चलिए दोस्तों, मेरे हिसाब से आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करें सभी दोस्तों में और कमेंट करके जब आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आपको रियली वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस करें, ताकि मैं जब भी कोई आगे वीडियो लेके आऊँ आपको तुरंत अपडेट मिले। चलिए दोस्तों, बाकी मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।